Students, then, uh, last class में, मींस कल के क्लास में हमने स्टडी किया last topic, it was some important elements, some important elements and some important elements में हमने आपको बोला कि आप 30 एलिमेंट्स को याद कर लेना and you are, you are given 3 days for this ना, तो आप 10-10 करके याद कर लोगे या फिर एक दिन में भी याद कर लो, बेटर रहेगा आप लोगों के लिए। फिर अभी हम लोग पढ़ेंगे ब्रांचेस Of Chemistry, जो कि कल हम टॉपिक स्टार्ट कर चुके थे ना, ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक और फिजिकल। फिर हम लोग अभी बात करने वाले हैं जो आपके नाइन्थ क्लास का लास्ट टॉपिक था ना, नाइन्थ क्लास के लास्ट में आपने जब स्ट्रक्चर ऑफ एटम चैप्टर पढ़ा होगा, उस चैप्टर में आपको डिस्कवरी ऑफ इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन्स पढ़ाएँगे होंगे सर। ये बहुत इंपॉर्टेंट है class 10th का chemistry स्टार्ट करने के लिए, बिकॉज class 10th के chemistry का जो फर्स्ट चैप्टर होता है it is chemical reactions and equations. और आपका पहला क्वेश्चन यही आएगा कि केमिकल रिएक्शन होता क्यों है, वाई केमिकल रिएक्शन होता क्यों है। और अगर इसका डेफिनेशन चाहिए कि हमको अगर ये जानना, आप तो यार पढ़ते आ रहे हो कितने ही दिन से कि, अ, पढ़ते आ रहे हो कि वाटर का फॉर्मूला H2O होता है, कोई आपसे पूछ दे कि क्यों H2O होता है, आप कहोगे हाइड्रोजन और ऑक्सीजन साथ में। आप पूछ दे क्यों साथ में है, क्या जरूरत क्या है हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को आपस में रिएक्शन करने का। Chemical reactions and equation chapter start करना है, अगर आपसे पूछ दिया जाए why is there any chemical reaction in this world, in this universe, इस यूनिवर्स में केमिकल रिएक्शन होगा ही क्यों, नहीं करेगा केमिकल रिएक्शन। हाइड्रोजन हड़ताल पे बैठ जाएगा, स्ट्राइक कर देगा, नहीं करेंगे रिएक्शन, क्या कर लोगे, हाँ? दिक्कत हो जाएगी। फिर क्यों करे हाइड्रोजन ऑक्सीजन से रिएक्शन, क्यों करे ऑक्सीजन हाइड्रोजन से रिएक्शन, क्यों हाइड्रोजन के बाद में 2 लगा है? ये हर क्वेश्चन का जवाब आपको डिस्कवरी ऑफ इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन से मिलेगा, इससे नहीं मिलेगा। लेकिन बाद में अगर बात करते हैं इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के बारे में, तो आपको ये जानना जरूरी है कि ये दुनिया में आए कैसे या इनके बारे में पता कैसे लगाया गया, इस पे डिस्कशन करना बहुत जरूरी है। That's why now we are going to start with the topic some important elements again. So some important elements, इनमें आप लोगों को हमने कहा था 30 एलिमेंट्स के बारे में याद कर लेंगे, ये 30 एलिमेंट्स याद होने चाहिए, हाइड्रोजन से लेके जिंक तक मात्र 30। इसके अलावा किसी को पढ़ने की आपको नो नीड, कोई जरूरत नहीं पड़ने वाली है। ये एनफ है आप लोगों के class 10th के लिए, 11th के लिए एंड हायर स्टडीज के लिए also. Okay, so branches of chemistry, अब यहां पे हम लोग बात कर रहे थे ब्रांचेस Of Chemistry में। देखिए फिर से स्टार्ट कर देते हैं, जो बच्चे कल नहीं होंगे उनको दिक्कत ना होगी ना। उधर भाग गया, चलिए ब्रांचेस Of Chemistry. देखिए हमने कहा आपसे एलिमेंट्स के बारे में, एलिमेंट्स के बारे में कि टोटल कितने एलिमेंट्स हैं, तो टोटल 118 एलिमेंट्स हैं, 118 एलिमेंट्स हैं। ये 118 एलिमेंट्स में से जैसे 1 से लेके 118 तक है, ये सबका एटॉमिक नंबर है, एटॉमिक नंबर। इसमें से नंबर 6, मतलब एटॉमिक नंबर 6, एटॉमिक नंबर 6 पर जो एलिमेंट है, इट्स नेम इज कार्बन, इसका नाम कार्बन है। और दुनिया में कार्बन हर जगह पे, एवरीवेयर, हर जगह पे कार्बन होता है। तो दुनिया में अगर हर जगह पे कार्बन है तो carbon is universal element. Carbon हमारे लिए एक यूनिवर्सल एलिमेंट हो गया, यूनिवर्सल एलिमेंट हो गया। यूनिवर्सल मतलब यूनिवर्स में हर जगह है। और भाई जी यूनिवर्स में हर जगह है, जैसे इस दुनिया में कोई ऐसा लिविंग बॉडी नहीं जिसके अंदर कार्बन नहीं, चाहे वो बैक्टीरिया हो, चाहे वो वायरस हो, चाहे वो हम लोग हो, चाहे प्लांट्स हो, कोई हो, इस दुनिया में ऐसी कोई लिविंग बॉडी जहां नहीं जहां कार्बन नहीं। इवन इस दुनिया में मैक्सिमम ऐसे नॉन लिविंग बॉडीज हैं जहां पर कार्बन है। नॉन लिविंग के भीतर भी कार्बन है। पेंट है तो उसमें कार्बन है, पेंट है तो उसमें कार्बन है, तो पेंट में कार्बन होता है। कहीं पे पत्थर है, स्टोन, उसके अंदर कार्बन है। इवन आप लोग एक देखते हो, एक के ऊपर का जो शेल देखते हो उसमें भी कार्बन है। तो कार्बन हर जगह पे मिलेगा आपको, एवरीवेयर। तो कार्बन एक यूनिवर्सल एलिमेंट है और इसीलिए हुआ कि तुम हर ऑर्गेनिज्म में हो, हर ऑर्गेनिज्म, लिविंग ऑर्गेनिज्म में, हर ऑर्गेनिज्म में हो, तो ऑर्गेनिज्म से ऑर्गेनिक बन गया। और इसीलिए कार्बन का जो ब्रांच है that is organic chemistry, first branch organic chemistry, organic chemistry, organic chemistry पढ़ लेंगे ना, हाँ, दैट इज ऑर्गेनिक chemistry. अब बात की जाए तो भैया एक एलिमेंट के लिए तो स्पेशल ब्रांच बन गया, बाकी बच गए 117, 117 एलिमेंट्स। तो 117 एलिमेंट्स, ये 117 जो एलिमेंट्स बच चुके हैं, इनके लिए हुआ कि एक ब्रांच बनाया जाए। तो भैया जी ऑर्गेनिक का उल्टा इनऑर्गेनिक, इसके लिए स्पेशल ब्रांच बनाया गया inorganic chemistry, inorganic chemistry.
ना, इनऑर्गेनिक chemistry एक ब्रांच बना दिया गया। तो ऑर्गेनिक chemistry में सिर्फ कार्बन की स्टडी होगी और इनऑर्गेनिक chemistry में कार्बन को छोड़ के बाकी सबकी स्टडी होगी। ये तो झगड़ा हो जाएगा ना। अब मान लो आप सब में से एक एलिमेंट को उठाएँ और हम ले जाके बैठा के उसको डेढ़ घंटा बैठा के पढ़ाएँ ना, डेढ़ घंटे तक बैठा के पढ़ाएँ, और आप 117 को बैठा के स्पेशल हम एक जगह पे पढ़ाएँ, तब तो भाई दिक्कत हो जाएगी ना। आ, पानी लेंगे क्या? ज्यादा दिक्कत? ओके, तो ज्यादा अगर सॉरी 117 एलिमेंट्स हैं तो 117 एलिमेंट्स के लिए एक स्पेशल ब्रांच अपन रखेंगे तो उसे कह देंगे और इनऑर्गेनिक chemistry, और एक एलिमेंट के लिए स्पेशल ब्रांच रखेंगे उसे कहेंगे ऑर्गेनिक chemistry. अब मतलब इसमें सबके बारे में पढ़ेंगे, कार्बन के बारे में नहीं पढ़ेंगे। अगर जहाँ आपने कार्बन का स्टडी किया, जहाँ आपने कार्बन का स्टडी किया, अगला दिन ये पहुंचेगा, नॉक नॉक, गेट खुला, गेट खुलते ही लाठी, दो चार लाठी, ये क्या किए हो? कार्बन हमारा एलिमेंट है, तुमने स्टडी किया क्यों है ना? अगर कार्बन जी गलती से भी इसमें से किसी एलिमेंट का स्टडी कर लिए तभी पहुंचेगा घर। एगो तुमको दिया गया ना 117 हमारा है, इस पे नजर मत डालो ना। ये दोनों तो हो गया। कभी कभी बाबू मेरे होता क्या है ना कि एक और भी कुछ टर्म्स आ जाते हैं, जैसे थर्ड नंबर में आता है, ये दो नंबर ब्रांच हो गया, second number branch, and third number में जो ब्रांच आ जाता है it is physical chemistry. Physical chemistry, physical chemistry. Physical में ना फिजिकल चीजों का नाम लिया जाएगा, फिजिकल, जैसे मोशन का नाम लिया जाएगा, मोशन का, मोशन, जैसे हीट का नाम लिया जाएगा, हीट, जैसे एनर्जी का नाम लिया जाएगा, एनर्जी। तो ये सभी फिजिकल टर्म्स हैं और इनका यूज chemistry में किया जाएगा। जैसे आप नाइन्थ क्लास में थे, तो जब आप नाइन्थ क्लास में थे और आप चैप्टर पढ़ रहे थे मैटर्स इन आवर सराउंडिंग, तो वहाँ पर एक टर्म आया था ब्राउनियन मोशन। तो सोचो chemistry में मोशन का नाम आ गया, chemistry में मोशन का नाम आ गया। जब आप पढ़ रहे थे is matter around us pure, वहाँ पर आपने टॉपिक पढ़ा इवेपोरेशन, वहाँ पर आपने हीट दिया था, वहाँ पर आपने हीट दिया था। आपने जब ब्राउनियन मोशन पढ़ा, वहाँ पर एक टॉपिक आया काइनेटिक एनर्जी, तो वहाँ पर एनर्जी का नाम आया। तो जब chemistry में फिजिक्स के वर्ड आते हैं, फिजिक्स के वर्ड्स आते हैं, chemistry में फिजिक्स के वर्ड्स आते हैं, तो उस chemistry को बोलते हैं physical chemistry. Means after all there are three branches of chemistry, organic chemistry, inorganic chemistry and physical chemistry. What is organic chemistry? Organic chemistry is a branch of chemistry in which we deal about carbon and its compounds. What is inorganic chemistry? Inorganic chemistry is a branch of chemistry in which we study about all the elements except carbon and its compounds. And the physical chemistry, the chemistry in which we use the application of physics in the chemistry.
Application of physics in chemistry, physics का यूज हम लोग chemistry में करेंगे तो उसे हम लोग पढ़ेंगे कौन सा? Physical chemistry. All okay? So branches of chemistry में थ्री ब्रांचेज है, organic, inorganic and physical. Organic chemistry है, इनऑर्गेनिक chemistry और फिजिकल chemistry है। ऑर्गेनिक chemistry किसे बोलेंगे? जिसमें कार्बन और इसके कंपाउंड्स, बाकी कोई नहीं। कार्बन और इसके कंपाउंड्स, बाकी और कोई नहीं, उसे ऑर्गेनिक chemistry बोलेंगे। So organic chemistry the branch of chemistry that deals with carbon and its compounds, carbon compounds is called organic chemistry. मतलब वैसे कंपाउंड्स जो कार्बन से बने हैं या खुद कार्बन, जैसे डायमंड, जैसे डायमंड नाम आपने सुना होगा डायमंड का, मे बी किसी किसी के घर पे हो भी, जरूरी नहीं है कि हो ना, कोई बहुत अच्छी चीज नहीं है ये। तो डायमंड, ये डायमंड हंड्रेड परसेंट कार्बन है, पता है, हंड्रेड परसेंट कार्बन, इसके अंदर कुछ और होता ही नहीं है। कोई पूछे डायमंड क्या है, तो डायमंड एक एलिमेंट है, याद रखना। जैसे हाइड्रोजन एलिमेंट है, ऑक्सीजन एलिमेंट है, वैसे डायमंड एक एलिमेंट है। डायमंड एक एलिमेंट है, इसका सिंबल सी होता है। कार्बन का एलोट्रॉप है, एलोट्रॉप कार्बन का रूप है ये सब रूप। जैसे आप पेंसिल से लिखते हो तो पेंसिल के अंदर ग्रेफाइट होता है, वह ग्रेफाइट, वह ग्रेफाइट हंड्रेड परसेंट कार्बन है, हंड्रेड परसेंट कार्बन, उसमें मिक्स नहीं होता कुछ, हंड्रेड परसेंट कार्बन है। तो भैया जहाँ कार्बन का स्टडी करते हो ना, उसको ऑर्गेनिक chemistry बोलते हैं। जैसे आपका ऑर्गेनिक chemistry जब स्टार्ट होगा, आपके क्लास का जब ऑर्गेनिक chemistry स्टार्ट होगा, तो उस समय ऑर्गेनिक chemistry हम, हम पढ़ाएँगे डायमंड, ग्रेफाइट, सी सिक्सटी, फुलेरीन बोलते हैं इसको, इनके बारे में आप लोगों को बताएँगे। हाँ, और भी कुछ चीजें पढ़ेंगे जो कार्बन कंपाउंड्स हैं, जैसे अल्कोहल के बारे में पढ़ेंगे, बिहार में फिलहाल बंद चल रहा है, ठीक ना। अल्डिहाइड के बारे में पढ़ेंगे, आपके स्कूल में होगा, मेंढक, छिपकली, इनको जिस लिक्विड में डाल के रखा गया होगा वो या तो एसीटोन होगा नहीं तो अल्डिहाइड होगा, इन सभी चीजों को रखा जाता है ना। कार्बन खुद, तो जब हम इन चीजों का स्टडी करते हैं ना बाबू, तो इसे हम लोग ऑर्गेनिक chemistry बोलते हैं। तो I hope you all know, understood, okay. चलिए अब बात करते हैं इनऑर्गेनिक के बारे में। सब होंगे, कार्बन नहीं होगा। एक समय ऐसा आएगा जब सब होंगे, कार्बन नहीं होगा, उस स्टेज को क्या बोलेंगे? Inorganic chemistry. See the branch of chemistry deals with elements and all their compounds, सारे एलिमेंट्स और उनके सारे compounds except those containing carbon. Carbon वालों को छोड़कर सब लोग अलाउड है, कार्बन वाले अलाउड नहीं है, बड़ा पिटाई होगा ना कार्बन वालों को छोड़कर ना जी। जैसे कुछ दिन बाद आप लोगों में नियम लग जाएगा, बैच ए इसमें, बैच बी उसमें, सब बच्चे आएँगे बी वालों को छोड़कर ना।
बी वालों को छोड़कर डायरेक्ट वहां पे आईडी कार्ड जांच होगा, जहां बी वाला पकड़ा गया सब ले पिटाई हो सबका। कहाँ है अरे, हाँ आप लोग में से कौन चला जाए बी बैच में, ले पिटाई। तो ये बात है, सब अलाउड है, कार्बन अलाउड नहीं है। अरे जब तुमको एक स्पेशल ब्रांच दे ही दिया गया तो काहे आए हो छेड़छाड़ करने यहाँ पर? हाँ, so this is called inorganic chemistry. अब आता है फिजिकल chemistry. अब आता है physical chemistry. What is physical chemistry? तो हमने कहा जहां पर एप्लीकेशन ऑफ फिजिक्स chemistry में किया जाता है, मतलब the branch of chemistry that deals with the application of physics in chemical reactions. Chemical reactions कराने के लिए फिजिकल चीजों का यूज करना पड़ेगा, एनर्जी देना पड़ेगा, लाइट देना पड़ेगा, इलेक्ट्रिसिटी देना पड़ेगा, तभी रिएक्शन हो पाएगा। तो ऐसे टर्म्स, ऐसी जगह जहां पर chemistry के ऐसे रिएक्शंस करवाने के लिए जहां पर हमको एनर्जी की, मोशन की जरूरत पड़ती है, फिजिकल टर्म्स की जरूरत पड़ती है, जैसे थर्मोडायनेमिक्स। अब थर्मो, थर्म मीन्स होता है हीट और डायनेमिक्स इसका मतलब होता है मोशन। तो आप तो जानते ही हैं, जहां हीट देने मोशन हो जाए, पानी को गर्म करते हैं तो पानी मोशन में आ जाता है, पानी को गर्म करेंगे तो पानी मोशन में आ जाएगा, तो थर्मोडायनेमिक्स। क्वांटम chemistry, ये हम अभी पढ़ाएंगे आप लोगों को। क्वांटम chemistry का मतलब होता है स्ट्रक्चर ऑफ एटम, एटम और उसका स्ट्रक्चर, एटम के द्वारा निकलने वाली rays, atom bombs, hydrogen bombs, इन सब पे बात होगी। मोशन, एनर्जी, तो भैया अगर इन सब की बात जहां भी करेंगे सब फिजिकल टर्म है, सब फिजिकल टर्म है, तो फिजिकल टर्म्स को कहां पढ़ेंगे? फिजिकल chemistry में पढ़ेंगे। ऑल क्लियर? तो इस तरीके से हमने पढ़ लिया what is the branches, what are the branches of chemistry, that is organic chemistry, inorganic chemistry and physical chemistry. तीन तरह के chemistry के ब्रांचेस हैं, ऑर्गेनिक है, इनऑर्गेनिक है और फिजिकल है। Any problem? तो now go through the atom. ये एटम जो वर्ड है ना बाबू, ये आपको काफी जान पहचान वाला वर्ड लगेगा, बिकॉज जब आप, अ, नाइन्थ क्लास में थे तो नाइन्थ क्लास में चैप्टर था एटम्स एंड मॉलिक्यूल्स, वहां पर ये आपको एटम वर्ड मिला होगा, है ना, एटम। इस एटम वर्ड को पहली बार 1808 में, 1808 में जॉन डाल्टन ने दिया था। जॉन डाल्टन ने दिया था, जॉन डाल्टन। और डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी आपने नाइन्थ में पढ़ा था, उसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, जितनी जरूरत पड़ेगी हम पढ़ा के ही स्टार्ट करेंगे, चिंता मत करो। ये सब नाइन्थ का टॉपिक पढ़ा रहे हैं अभी।
डाल्टन एटॉमिक थ्योरी, तो जॉन डाल्टन ने 1808 में एटम नाम दिया था, लेकिन जॉन डाल्टन से लगभग दो ढाई सौ तीन सौ साल पहले इसके बारे में एक आदमी पहले से बता चुका था, इसका नाम था महर्षि कणाद। महर्षि कणाद इंडिया, उन्होंने एटम के बारे में पहले से कह दिया था। उस समय उन्होंने एटम का नाम परमाणु रखा था, परमाणु, परमाणु रखा था हिंदी में ना, हिंदी आप लोग पढ़ नहीं सकते हो लेकिन हम लिखना आता है ना, परमाणु। ऐसी परमाणु का इंग्लिश आज के जमाने में एटम होता है। परमाणु हथियार आजकल न्यूज में खूब चल रहा है, परमाणु हथियार मतलब atom bombs, atom related bombs जितने भी। तो 1808 में जॉन डाल्टन ने एटम के बारे में बताया था, व्हाट इज एटम। चलिए आज हम भी कहते हैं व्हाट इज एटम। मान लो कि सपोज करो ये, अ, जो रिमोट है, ये रिमोट आयरन का बना हुआ, आयरन लोहे का बना हुआ है, ये लोहे का बना हुआ है और इसे हम काटना स्टार्ट करते हैं। हाँ, एक बार काटे दो पीस बना, दो बार काटे चार पीस बना, चार बार काटे आठ पीस बना। हाँ, काटते गए, काटते गए, काटते गए, काटते गए, काटते गए, इतना काटे, इतना काटे कि लास्ट में एक ऐसा फॉर्म मिला जिसे और नहीं काट सकते, जिसे और नहीं काट सकते, पॉसिबल ही नहीं है, तो उसी को एटम बोलेंगे, उसी को एटम बोलेंगे। मतलब ये आयरन था और आयरन क्या है, एक एलिमेंट है। तो आयरन का smallest unit, smallest unit, iron का स्मॉलेस्ट यूनिट, लोहे को तोड़ना स्टार्ट किए तो लोहे का जो सबसे छोटा वाला यूनिट मिला, सबसे छोटा unit, smallest unit, that is called car, that is called atom, उसी को एटम बोलेंगे। अब एटम को एक तरह से और हम समझाएँगे। एलिमेंट जो होता है ना, एलिमेंट, जैसे इंडिया, इंडिया एक कंट्री है। अब मान लो अगर हम कहते हैं कि इंडिया और चाइना में झगड़ा हो गया, सपोज इंडिया और चाइना में झगड़ा हो गया, तो इंडिया उठ के जाएगा और चाइना उठ के आएगा और दोनों मारपीट करेगा। नहीं, इंडिया लड़ाई नहीं करेगा, इंडिया की आर्मी लड़ाई करेगी। चाइना झगड़ा नहीं करेगा, चाइना की आर्मी लड़ाई करेगी। तो ये जो लोग है ना, आर्मी, इसे हम एटम बोलेंगे और इंडिया एक एलिमेंट है। अब समझ आ रहा है? कोई भी काम होगा एटम नहीं करता, सॉरी एलिमेंट नहीं करता है, एलिमेंट के एटम्स करते हैं। मतलब आप ये जान लो कि आपका घर बना है तो आपके घर में ढेर सारे ब्रिक्स यूज हुए होंगे, तो आपका घर है, घर एक एलिमेंट है, और घर में जो ब्रिक्स यूज हुए हैं ना, जो ब्रिक्स यूज हुए हैं, दोज आर एटम्स, वही एटम्स हैं। जो सबसे छोटा यूनिट है होता है ना, यूनिट, उसी को एटम बोलते हैं। तो यही है atom. What is an atom? Atom is the smallest unit of an element. अब दूसरी बात, अब इसमें और ऐड करेंगे हम लोग, तो हम इतना पहले लिख देते हैं, atom is the smallest unit of an element. Atom जो होता है ना, किसी एलिमेंट का स्मॉलेस्ट यूनिट होता है। और अभी अभी हमने कहा कि जब कभी झगड़ा होगा, वॉर होगा, तो इंडिया नहीं जाएगा, इंडिया की आर्मी जाएगी। तो जब कभी रिएक्शन करना होता है ना, रिएक्शन, तो एलिमेंट रिएक्शन नहीं करता है, एटम्स रिएक्शन करते हैं। एटम्स, एलिमेंट के लोग कौन है? एटम्स हैं। So atom is the smallest unit of an element which takes part in chemical reaction. आ गया केमिकल रिएक्शन वर्ड, और यही आप लोगों के 10th क्लास का पहला चैप्टर है। दैट्स वाई हम इस टॉपिक को पढ़ा रहे हैं। हम कभी फिजूल में टाइम बर्बाद नहीं करते, उतना ही नहीं टाइम हमारे पास ना। That's why atom is the smallest unit of an element which takes part in the chemical reactions. Atom किसी एलिमेंट का वह सबसे छोटा यूनिट है जो केमिकल रिएक्शंस में पार्टिसिपेट करता है। लेकिन क्वेश्चन यही पर तो घूम रहा है कि क्यों पार्टिसिपेट करेगा, क्यों रिएक्शन होगा, तो सब पता चलेगा। थोड़ा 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 समय आने दीजिए, धीरे धीरे सबके सभी बातों पे बात होगी। एटम समझ गए, व्हाट इज एटम? जैसे मान लो कि यहाँ पर तो कुछ दिख नहीं रहा है, पहले यहाँ पर दिखता था, एगो लोहा दिखता था, यहाँ पर रॉड था पहले। मान लो ना यार यही लोहा है, यही लोहा है। अरे गोल्ड मानो ना, गोल्ड तो देखे हो, लोहा नहीं देखे होगे, गोल्ड तो सब देखे होगे, घर पर इतना इतना होगा ना, ला के दे देना, यहाँ पर बुला जाएगा, घर पे रखोगे चोरी हो जाएगा ना, हम लॉकर में रख देंगे अपने, ठीक है। <laughs> जस्ट किडिंग यार। तो ये मान लो गोल्ड का है, येलो कलर का दिख ही रहा है, गोल्ड का है। अब तोड़ना स्टार्ट करते हैं, तोड़ते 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 इतना छोटा हो गया कि अब दिख ही नहीं रहा। फिर माइक्रोस्कोप से देख देख के तोड़ेंगे, तोड़ते गए तोड़ते गए तोड़ते गए, लास्ट में एक यूनिट मिलेगा, यूनिट अब उससे छोटा नहीं होगा। उसी यूनिट को क्या बोलेंगे? उसी यूनिट को क्या बोलेंगे? एटम बोलेंगे। उसी यूनिट को एटम बोलेंगे। तो गोल्ड है तो गोल्ड का एटम, इंडिया है तो इंडिया की आर्मी, चाइना है तो चाइनीज आर्मी ना, अमेरिका है तो अमेरिकन आर्मी। वैसे ही अगर आयरन होगा तो आयरन के एटम्स, सोडियम होगा तो सोडियम के एटम्स, गोल्ड होगा तो गोल्ड के एटम्स। समझ गए? तो एटम कौन? एटम किसी भी एलिमेंट का सबसे छोटा यूनिट, सबसे छोटा unit. Element is the smallest unit of, sorry, atom is the smallest unit of an element which takes a part in a chemical reaction. वो केमिकल रिएक्शन में पार्टिसिपेट करेगा। अब जाना होगा, जैसे देखो हम लिखते हैं H2 plus O2 arrow H2O। जब हाइड्रोजन एलिमेंट के दो एटम्स, हाइड्रोजन एलिमेंट के दो एटम्स ऑक्सीजन एटम एलिमेंट के दो एटम्स के साथ लड़ाई किए, झगड़ा किए, रिएक्शन किए, एनी प्रॉब्लम? लड़ाई किए, झगड़ा किए, तो क्या बना? H2O बना, वाटर बन गया। तो वाटर के फॉर्मेशन के लिए देखिए कितना हेल्पफुल थिंग है ये, कितना हेल्पफुल थिंग है। सो वही होता है, एटम्स ही केमिकल रिएक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं। केमिकल रिएक्शंस में पार्टिसिपेट करने के लिए कोई है तो वह है atoms. So let's study the smallest unit of an element which can take a part in the chemical reactions is called an atom. इसी को एटम कहते हैं। John Dalton was born in England in 1766. In 1802 he gave his atomic theory and named the smallest particle of an element as atom. John Dalton का जन्म 1766 में हुआ था ना, एक वीवर फैमिली में हुआ था। थोड़ी सी कहानी सुन लीजिए इनकी भी। एक वीवर फैमिली में हुआ था, जुलाहा परिवार। जुलाहा किसे बोलते हैं? कपड़ा बुनने वाले जो लोग होते हैं ना, उनको जुलाहा परिवार बोलते हैं। तो उसी परिवार में इनका जन्म हुआ था जॉन डाल्टन का 1766 में ना। सात आठ साल के थे तो पढ़ाई लिखाई स्टार्ट किए, धीरे धीरे किसी स्कूल में पढ़ाते, जिस स्कूल में ये पढ़ते थे ना उसी में पढ़ाना स्टार्ट कर दिया। गरीब परिवार था यार ना, बड़ा ट्रेजिक कंडीशन है साइंटिस्ट लोगों का ना। तो गरीब परिवार से थे, जिस स्कूल में पढ़ते थे उसी स्कूल में पढ़ाने लगे, पढ़ाते पढ़ाते उसी स्कूल में प्रिंसिपल बन गए। प्रिंसिपल बन के कुछ दिन तक सेवा किए उस स्कूल में, और फिर वहाँ से ये निकल के चले गए, जाके पढ़ाई किया अपना मैनचेस्टर में। और मैनचेस्टर में स्टडी करके वहाँ पर कॉलेज में जब ये गए तो वहाँ पर फिजिक्स, chemistry और मैथ तीनों सब्जेक्ट पढ़ाते थे। मैनचेस्टर में जब गए तो वहाँ पर फिजिक्स, chemistry और मैथ तीनों सब्जेक्ट पढ़ाते थे। और जब तीनों सब्जेक्ट पढ़ाना स्टार्ट किए तो उनको वहाँ पर टाइम मिला पढ़ने का। अब पढ़ते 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 वहीं पर एटम का खोज हुआ, एटम की डिस्कवरी हुई, एटम के बारे में इन्होंने पता लगाया। तो एटम के बारे में पता कब लगाया गया? 1802 में। इन्होंने 1803 में अपना एटॉमिक थ्योरी लिख के सबमिट किया, 1808 में उसको अप्रूवल मिल गया। 1808 में अप्रूवल मिला था उस थ्योरी को। तब से कुछ बुक्स में 1802 देता है, कुछ बुक्स में 1808 देता है, ये आगे पीछे देते रहता है, कोई दिक्कत नहीं है।
तो एटम के बारे में अब आप कहोगे व्हाट इज एटॉमिक थ्योरी, अब आपके मन में आएगा व्हाट इज एटॉमिक थ्योरी। तो बाबू एटॉमिक थ्योरी कुछ नहीं है। अब आपका नाम कुछ होता होगा, सोनू मोनू कुछ होता होगा, तो आपका नाम सोनू है तो सोनू थ्योरी, सोनू के बारे में थ्योरी, थ्योरी मतलब नॉलेज, थ्योरी मतलब नॉलेज। एक होता है थ्योरी और एक होता है प्रैक्टिकल। तो अभी जो आप लोग कर रहे हो ये थ्योरी है, ये थ्योरी दे रहे हैं हम आप लोगों को, हाँ तभी थ्योरी है। एटॉमिक थ्योरी, एटम के बारे में जो भी नॉलेज बताए, जो भी बात बोले, वो दो चार बात बोल दिए होंगे एटम के बारे में, तो जो भी बात बोले एटम के बारे में वही है एटॉमिक थ्योरी ना। जैसे हम अपने बारे में बोले ना कि जस्ट लाइक हम आए और हमको इंट्रोडक्शन देना है, so dear students, myself Manmit Shrivastva, I am graduate with mathematics honours ना, विथ मैथमेटिक्स सब्जेक्ट ना। अब अपने बारे में बोलना स्टार्ट करें, हम साइंस पढ़ाते हैं, मैथ्स पढ़ाते हैं, बायोलॉजी पढ़ाते हैं, this is my theory, Manmit theory. तो वही बात है, एटम के बारे में बताएँगे तो एटॉमिक थ्योरी, जिसके बारे में बताई जाती है उसी की थ्योरी मानी जाती है, जिसके बारे में बताई जाती है उसी की थ्योरी मानी जाती है। All clear? All clear? So let's study the further parts. According to him, किसके द्वारा? जॉन डाल्टन, उनके अनुसार according to him atom is indivisible. Atom indivisible है, एटम को डिवाइड नहीं कर सकते। अब भाई अभी अभी तो बोले हम कि इसको डिवाइड करते जाओ, एक ऐसा स्टेज आ जाए जब हम इसको और डिवाइड नहीं कर सकते, उस स्टेज को क्या बोलेंगे? एटम बोलेंगे। उसी स्टेज को एटम बोलेंगे। तो जॉन डाल्टन जिस समय में जी रहे थे ना, बहुत पुराने समय की बात है, बहुत पुराना जमाना था वो जॉन डाल्टन के समय। तो उस समय अभी उतना बड़ा बड़ा इक्विपमेंट नहीं बना था, उतना मॉडर्नाइजेशन नहीं आया था कि एटम को डिवाइड किया जा सके। तो जॉन डाल्टन के अनुसार एटम इंडिविजिबल है, एटम को डिवाइड नहीं कर सकते। ऑर्गेनिक का उल्टा इनऑर्गेनिक, डिविजिबल का उल्टा इनडिविजिबल, इसे हम डिवाइड नहीं कर सकते। सो बट मॉडर्न एक्सपेरिमेंट्स, जब नए नए एक्सपेरिमेंट्स आए तो इन्होंने क्या कहा, atom can be divided into electrons, protons and neutrons. Electrons, protons and neutrons. हम इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन में एटम्स को डिवाइड कर सकते हैं। इलेक्ट्रॉन निगेटिव चार्ज होता है, प्रोटॉन पॉजिटिव चार्ज होता है, न्यूट्रॉन पे जीरो है मतलब नो चार्ज होता है। All clear? All clear? So अब आता है टाइप्स ऑफ एटम। बाबू टाइप्स ऑफ एटम नहीं होता है, रियल में पार्ट्स ऑफ एटम होता है। अब बुक कह रहा है टाइप ऑफ एटम, तो गलती से हमको वो पढ़ाना ही पड़ेगा ना। ऐसे रियल में पार्ट्स ऑफ एटम होता है। एटम के तीन पार्ट्स होते हैं, खूब आराम से समझना बाबू लोग। एटम के अंदर थ्री पार्ट्स होते हैं, एक होता है इलेक्ट्रॉन, एक होता है प्रोटॉन और एक होता है neutron. Electrons, protons and neutrons, there are three parts of atom. तो चलिए अब इसको बनाते हैं। पहले ये कोई ए, भाई बार बार करते गोल का नहीं होता है। चलो अब गोल हो जाएगा। ये एटम हो गया, एटम। और एटम के अंदर पहले खूब बढ़िया से पढ़ लो what happens inside the atom. Atom के अंदर यहां पर न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस। जैसे हर सेल के भीतर न्यूक्लियस होता है, वैसे एटम के भीतर भी न्यूक्लियस होता है। तो ये एटम के भीतर न्यूक्लियस है और इस न्यूक्लियस के बाहर अलग-अलग शेल्स हैं, सेल्स, इन्हें सेल बोलते हैं। सेल मीन्स होता है कमरा, रूम्स है, रूम्स, सेल्स। कमरा माने ब्लैंकेट ना, कमरा मीन्स रूम जिसमें हम रहते हैं, जैसे बेडरूम ना, डाइनिंग रूम, क्लासरूम, या हो गया, इतना ही रूम काफी है जी। शेल, शेल में जैसे कि ये हो गया के शेल, ये हो गया एल शेल, ये हो गया एम शेल, ये सब सेल्स हैं, शेल्स। तो बाबू पता है ये जो जगह है ना न्यूक्लियस, इस न्यूक्लियस के भीतर दो लोग निवास करते हैं, एक होता है प्रोटॉन और एक होता है न्यूट्रॉन। और न्यूक्लियस के बाहर इस सब जगह पर इलेक्ट्रॉन घूम रहा है, सब सब इलेक्ट्रॉन घूम रहा है, सब इलेक्ट्रॉन घूम रहा है, सब इलेक्ट्रॉन घूम रहा है। तो कोई पूछे आपसे, बोले एटम के अंदर क्या होता है, तो एटम के अंदर दो तरह की चीजें हैं, एक है न्यूक्लियस और एक है सेल। न्यूक्लियस के अंदर क्या होता है? न्यूक्लियस के अंदर होता है प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स, और सेल के अंदर क्या होता है? इलेक्ट्रॉन्स। क्या बाबू? इलेक्ट्रॉन्स। सेल के अंदर इलेक्ट्रॉन्स रहते हैं और न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स रहते हैं। ऑल क्लियर हो? चलिए, ये हो गया टाइप्स ऑफ एटम में तीन चीजें आ गई, इलेक्ट्रॉन आ गया, प्रोटॉन आ गया, न्यूट्रॉन आ गया। इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन, ये तीन पार्ट्स हैं किसी भी एटम के। These are the three parts, electrons, protons and neutrons. चलिए, on the basis of modern experiments, atom can be divided into three types, electron, proton and neutron. तीन पार्ट्स में हम इसे डिवाइड कर सकते हैं। So let's start with electron. अभी हम लोग इलेक्ट्रॉन टॉपिक को स्टार्ट करने जा रहे हैं students. Really it will be very very interesting because, uh, we will have to study, uh, some beautiful experiments like cathode ray experiment, okay, Robert Crookes experiment and, uh, J.J. Thomson's experiment, okay. So there are, there will be many experiments here and very very important also. कुछ ऐसी चीजें हैं ना जिनके बारे में जानना जरूरी है, अगर नहीं जानते हो तो जान जाओगे। तो ओके, एनी डाउट?
ओके। वो कल एक नेक्स्ट बैच में बच्चा बोला हमको, शायद ये आप ही लोग के बैच का था, नेक्स्ट बैच में कोई बोला हमको कि सर डाउट नहीं पूछना अलाउड है क्या, ये लोग बोल रहा है, आप ही लोग बैच में? अच्छा वो वही था। पूछ सकते हो यार, डाउट पूछ सकते हो, कुछ मन में आ जाए ना तो पूछ लिया करो हमसे ना, अच्छे आदमी हम, डोंट वरी। <laughs> और कोई तारीफ नहीं करने से कर लेते हैं। तो electron, what is electron? Electron क्या होता है? इलेक्ट्रॉन कुछ नहीं होता है। इलेक्ट्रॉन एक, देखो, एलिमेंट, एलिमेंट से छोटा एटम और एटम से छोटा इलेक्ट्रॉन। तो इलेक्ट्रॉन एक सब एटॉमिक पार्टिकल है, सब एटॉमिक पार्टिकल है, sub atomic particle, sub atomic particle है इलेक्ट्रॉन। तो चलिए इसके बारे में थोड़ी बात कर ली जाए। हम यहां पे लिखते हैं इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन। सबसे पहला बात कि इलेक्ट्रॉन एक सब एटॉमिक पार्टिकल है, सब एटॉमिक पार्टिकल है, मतलब एटम से छोटा पार्टिकल है इलेक्ट्रॉन। दूसरी बात, इलेक्ट्रॉन निगेटिवली चार्ज्ड है, निगेटिवली चार्ज्ड है, निगेटिवली चार्ज्ड मतलब इसके ऊपर निगेटिव चार्ज होता है। अब आपके मन में आएगा कि ये चार्ज क्या है। बाबू चार्ज एक प्रॉपर्टी है, प्रॉपर्टी, चार्ज एक प्रॉपर्टी है। जैसे अपन ये समझते हैं कि मास एक प्रॉपर्टी है। मास क्या है? तो मास हमारी प्रॉपर्टी है। अगर हम मैटर हैं तो हमारे अंदर मास होना जरूरी है। हमारे अंदर मास होगा तभी हमको मैटर बोला जाएगा, नहीं तो फिर हमको मैटर नहीं बोला जाएगा। तो हमारे अंदर मास रहेगा, then only we can be said like a matter, otherwise we will not consider to be a matter. हम मैटर तभी है जब मास है। वैसे ही बाबू इनके पास चार्ज होता है, चार्ज, चार्ज मीन्स होता है प्रॉपर्टी, चार्ज मीन्स होता है प्रॉपर्टी। और प्रॉपर्टी जो होता है ना, अगर ऑपोजिट दिखाया जाए तो ना खूब आराम से समझना इस चीज को। प्रॉपर्टी अगर बाबू ऑपोजिट दिखाना होता है ना, तो हम लोग यूज करते हैं किस चीज का, निगेटिव पॉजिटिव। जैसे इलेक्ट्रॉन जो होता है ना, ये निगेटिव चार्ज होता है, अब प्रोटॉन जो होता है ना, ये पॉजिटिव चार्ज होता है, और न्यूट्रॉन पे जो होता है ना, नो चार्ज होता है, नो चार्ज। अब थोड़ा सा यहाँ पे सुन लो, कुछ बात बता रहे हैं। चार्ज मीन्स हमने कहा प्रॉपर्टी, चार्ज मीन्स होता है प्रॉपर्टी। इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन के पास जो देखा गया ना, जब देखा गया कि ये दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट थे, तो बाबू इस दुनिया में ऑपोजिट को दिखाने के लिए ना सबसे ज्यादा लोग प्लस माइनस का यूज करता है।
सबसे ज्यादा लोग प्लस माइनस का यूज करता है, है ना। ऑपोजिट को दिखाना हो तो प्लस और माइनस का यूज करते हैं। अगर सपोज पहली बार इस चार्ज को दिखाने के लिए किसी ने कहा जाता कि इलेक्ट्रॉन पॉजिटिव चार्ज है, प्रोटॉन निगेटिव चार्ज है, तो आज यही नाम पड़ गया होता, आज वही नाम पड़ गया, तो इलेक्ट्रॉन पॉजिटिवली चार्ज है और, आ, प्रोटॉन निगेटिवली चार्ज है। ये मत पूछना कभी हमसे कि इलेक्ट्रॉन निगेटिव चार्ज ही क्यों होता है, मार खाओगे। इलेक्ट्रॉन निगेटिव चार्ज होता है क्योंकि वही नाम रखा गया है उसका। हाँ, आपका नाम Manmit का है, अरे नाम रख दिया गलती से गार्जियन हमारा, पड़ गया नाम, हाँ? अब हम क्या जाने का के लिए है, तो वो सब बात नहीं होता है। चार्ज अलग अलग, ये एक दूसरे का ऑपोजिट दिख रहा है। अब मान लो हम एक बॉय है, एक लड़का है, एक मैन है, एक ह्यूमन बीइंग है ना, जो लड़कों की कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, और यहाँ पर कोई लड़की हो, तो हम कहेंगे कि I am a charge and she is a charge. So हम अलग हैं, वो अलग है, तो हमको दिखाना होगा। अगर हम कहेंगे खुद को प्लस तो उसको क्या बोलेंगे? माइनस। हम कहेंगे खुद को माइनस तो उसको क्या बोलेंगे? प्लस ना। तो अक्सर इस दुनिया में दिखाने के लिए प्लस माइनस का यूज किया जाता है, प्लस और माइनस का यूज किया जाता है शो करने के लिए, किसी चीज को ऑपोजिट दिखाने के लिए प्लस माइनस का यूज किया जाता है। तो वही बात है, इलेक्ट्रॉन निगेटिवली चार्ज होता है, इसकी प्रॉपर्टी ही निगेटिव होती है। आप कोई पूछे इसके ऊपर कितना चार्ज होता है, तो बाबू इलेक्ट्रॉन के ऊपर 1.6 into ten to the power minus nineteen coulomb charge होता है, कूलम्ब चार्ज होता है इलेक्ट्रॉन के ऊपर, इतना चार्ज होता है। चार्ज मीन्स निगेटिव चार्ज, इतना ये निगेटिव है। कोई पूछे आपका मास कितना है, तो आप कहोगे हमारा मास 50 केजी है, 50 केजी है, तो वो आपकी प्रॉपर्टी है। वैसे इलेक्ट्रॉन की प्रॉपर्टी है, प्रॉपर्टी मास नहीं, प्रॉपर्टी है, है ना। इलेक्ट्रॉन का जो बाबू मास होता है ना, इट्स मास, इसका जो मास है दैट इज 9.1 into ten to the power minus twenty eight gram, या आप अगर आप इसको केजी में लिखोगे तो 9.1 into ten to the power minus thirty one KG. सोचो इलेक्ट्रॉन का मास कितना कम है। हाँ, अगर हम इसको सही में लिखना स्टार्ट करते हैं जीरो पॉइंट ना twenty eight times zero, zero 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 zero, लिखते जाओ लिखते जाओ लिखते जाओ, zero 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 zero, हाँ लास्ट में क्या लिख दो, 9 1 ग्राम। यार it is approximate to zero. इतना छोटा कौन होता है? हाँ? हम बोले आप आ जाओ हमारे पास, सर कुछ पैसा जमा कर दे, हम बोले कितना बाबू, zero point zero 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 zero.
अरे भाग यहाँ से जल्दी, मजाक कर रहा है, हैं? अरे पूरा डेसिमल लगाए बिना वन पर जीरो लगाओ तब ना मिलेंगे। <laughs> लगाओ जीरो जितना लगाना है। हैं? ये कौन बात हुआ? तो ये इतना ना कम मास होता है इसका, तो यही है इसका मास, इसका मास होता है। बाबू इलेक्ट्रॉन की जो डिस्कवरी है ना, इसको जैकब जॉन थॉम्सन, क्या जे जे थॉम्सन, जे जे थॉम्सन ने, जे जे थॉम्सन ने इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी किया। इलेक्ट्रॉन को खोजे कि इलेक्ट्रॉन कहां मिलता है, कैसे मिलता है, इस सब के बारे में इन्होंने पता लगा है। इलेक्ट्रॉन को डिनोट करने के लिए ई लेटर का यूज करते हैं और ई के ऊपर माइनस साइन देते हैं, जो कि बताता है कि इलेक्ट्रॉन निगेटिवली चार्ज है। इलेक्ट्रॉन जो है निगेटिवली चार्ज है। ये इलेक्ट्रॉन का जो मास है ना, इलेक्ट्रॉन का जो मास, इसे 9.1 into ten to the power minus twenty eight gram को अप्रोक्सीमेट जीरो माना जाता है, याद रखिएगा जीरो माना जाता है। लेकिन एक और चीज है, जो इलेक्ट्रॉन का मास है ना, mass of electron, mass of electron this is equal to one by, देखिए ये बहुत ही कम होता है ना, बहुत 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 कम, मतलब आप जितना सोच भी नहीं सकते ना। मीन्स यू कैन से कि, अम, एक एटम है ना, एक हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन, इस हाइड्रोजन से कितना गुना कम? अरे भैया बहुत, अबाउट one thousand eighteen hundred, one thousand eight hundred times कम, 1800 टाइम्स कम, इतना कम होता है इसका मास, 1800 गुना छोटा। मतलब आप ये कहो ना, हम अगर अप्रोक्सीमेट में 2000 बोल दे डायरेक्ट, तो मतलब एक, एक हाइड्रोजन होता है, हाइड्रोजन, एक हाइड्रोजन का जितना मास होता है, इस दुनिया में सबसे हल्का एलिमेंट कौन है? हाइड्रोजन। एक हाइड्रोजन का जितना मास होता है ना, उस हाइड्रोजन के मास में 2000 इलेक्ट्रॉन आगे पीछे घूमेंगे। मतलब अगर आप एक तराजू रख दो, तराजू, और उस तराजू पे वजन करो, तो एक तरफ एगो हाइड्रोजन मस्ती से बैठा होगा और दूसरा तरफ 2000 इलेक्ट्रॉन एक दूसरे पकड़ पकड़ लटका हुआ, भाई तनी खिसक ना, हम भी एडजस्ट हो जाते हैं। 2000 इलेक्ट्रॉन का जितना मास होगा उतना अकेले एक हाइड्रोजन का मास होगा। सोचिए, तो इलेक्ट्रॉन का मास बहुत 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 कम होता है, बहुत कम होता है। चलिए अब इसको पढ़ा जाए। इलेक्ट्रॉन एक निगेटिवली चार्ज पार्टिकल है और it is denoted by E, इसको ई से डिनोट करते हैं। कहां भाग गया जी?
चलो है दे ना, वो होता है कभी कभी, है ना। Electron revolves around the nucleus of the atom, nucleus के बाहर घूमते रहता है, न्यूक्लियस के बाहर घूमते रहता है, चक्कर काटते रहता है। The absolute charge over the electron is equal to 1.6 into ten to the power minus 19 coulombs of negative charge. Negative charge है, दैट इज लाइक दिस, ये है, यहां पर निगेटिव लगा हुआ है, माइनस, है ना। The relative mass of electron is 9.1 into 10 to the power minus 28 gram, that is equal to 1800 times less than hydrogen. Hydrogen के मास से, मतलब प्रोटॉन के मास से लगभग 1800 गुना छोटा होता है। तो कहीं पे बुक में आपको मिलेगा वन बाई वन एट फोर जीरो, कहीं पे मिलेगा वन बाई टू थाउजेंड, और कहीं पे मिलेगा ये, दिस इज एग्जैक्ट ना, one by eighteen hundred thirty six times ना mass of hydrogen. And since the mass of electron is very small, क्योंकि हम जानते हैं कि मास ऑफ इलेक्ट्रॉन बहुत छोटा है, बहुत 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 कम है, तो it is considered to be equal to zero, इसको जीरो बोलेंगे। सो, देखो ये कितना कम है यार, हाँ, बड़ा दुख की बात है, इलेक्ट्रॉन के साथ में नाइंसाफी हुआ है। हम लोग का मास केजी में, इसका ग्राम में भी नहीं है। <laughs> ना, ये बहुत छोटा छोटा वैल्यू होता है भाई मेरे। चलो इलेक्ट्रॉन को समझ गए, अब पढ़ते हैं डिस्कवरी ऑफ इलेक्ट्रॉन। कहां नहीं समझ में आ रहा है? फोर्थ पॉइंट, ये वाला, ये चार्ज, ये चार्ज नहीं समझ में आ रहा है। चिंता नहीं कीजिए, हम चार्ज के बारे में जब इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर पढ़ेंगे ना, वहां पे डिस्कशन करेंगे। चार्ज एक बहुत लेंदी टॉपिक है, मतलब लगभग दो क्लास लगता है, तीन घंटे क्लास लगता है इस चार्ज को समझने में। अभी बस आप ये समझो कि कोई एक ऐसी प्रॉपर्टी है, कोई एक ऐसी, मतलब सपोज करो कि हम इलेक्ट्रॉन हैं, <laughs> हम एक इलेक्ट्रॉन हैं, तो हमारे पास कोई ऐसी प्रॉपर्टी है जिस प्रॉपर्टी से हम किसी प्रोटॉन को अपनी तरफ खींच सकते हैं, हम किसी प्रोटॉन को अपनी तरफ खींच सकते हैं। हम निगेटिव हैं और प्रोटॉन पॉजिटिव है, इस कारण से हम दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट कर लेंगे। Two different charges attract each other and two same charges repel each other, तो हम उसको अट्रैक्ट कर लेंगे। तो वही प्रॉपर्टी को चार्ज बोलते हैं। चार्ज को, चार्ज को एक वैल्यू दिया गया है और वो वैल्यू दिया गया है one point six three ten to the power minus nineteen coulomb. Coulomb नामक एक साइंटिस्ट थे ना, उन्होंने क्या किया, चार्ज का यूनिट दे दिया, चार्ज का एक वैल्यू दे दिया कि इलेक्ट्रॉन के ऊपर इतना चार्ज होगा। और डोंट वरी, प्रोटॉन के ऊपर भी इतना ही चार्ज होता है, प्रोटॉन के ऊपर भी इतना ही चार्ज होता है, ये माइनस में होता है, प्रोटॉन प्लस में होता है। माइनस प्लस से अट्रैक्ट होता है, आगे वैल्यू से अट्रैक्ट होता है। बड़ा गलत बात है ये तो।
अच्छा, मतलब N for neutron, N for negative. <laughs> अच्छा ठीक है, चलिए मान लिए आज से, अ, आरफाज theory, Arfaz theory will be like this, that the atom should be considered to be negative without any cause, but proton will be considered to be positive because its letter start with P. Okay? <laughs> So we will start with this theory, Arfaz theory. My notes will be clear. Okay? चलिए हम नोट्स में इसको पॉइंट को डालेंगे। I will update it. Just kidding, don't worry. Discovery of electron. Atom की, इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी कैसे हुई? होता है ना गलती से। इस दुनिया में बहुत सारे काम यार गलती से होते हैं ना, जैसे आप यहाँ पे गलती से आए होगे। <laughs> तो दुनिया में बहुत सारे काम गलती से होते हैं। इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी सबसे बड़ी गलती थी ना, ना डिस्कवरी हुआ रहता, ना इतना पढ़ना होता, ना दिमाग में इतना टेंशन होता। यार न्यूटन कहाँ पढ़े न्यू इलेक्ट्रॉन के बारे में? इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी 1897 में हुई, हमारे जन्म के 100 साल पहले हुआ ना। तो इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी 1897 में हुआ, अठारह सौ संतानवे में हुआ, और न्यूटन मर चुके थे 1727। कहां न्यूटन को पता था इलेक्ट्रॉन के बारे में? कहां न्यूटन को प्रोटॉन न्यूट्रॉन के बारे में पता था? क्या न्यूटन साइंटिस्ट नहीं है? है। तो क्या जरूरत थी इसको ढूंढने की? है? ढूंढने की जरूरत थी। अगर हम डिस्कवरीज नहीं करेंगे देन हम लोग अपने आने वाले जनरेशंस को, हम लोग अपने आने वाली पीढ़ियों को, आने वाले फ्यूचर जनरेशंस को, आने वाली सोसाइटी को, आने वाले, अ, जो डेवलपिंग वर्ल्ड है उसको, मॉडर्नाइज वर्ल्ड है उसको, हम उसे, अ, अच्छा नॉलेज नहीं दे पाएंगे, हम उसमें सुधार नहीं कर पाएंगे। अगर हम इसके बारे में जानकारी नहीं रखेंगे तो सुधार नहीं हो पाएगा। आज अगर न्यूट्रॉन नहीं मिला होता तो बॉम्ब नहीं बना होता। न्यूट्रॉन मिला इसीलिए बॉम्ब बना, बॉम्ब बना। अब जैसे आप जानते हो अल्फ्रेड नोबेल के बारे में, हाँ, अल्फ्रेड नोबेल, उन्होंने डायनामाइट का आविष्कार किया। डायनामाइट, डायनामाइट एक ऐसा, एक, एक ऐसा चीज होता है डायनामाइट, जो कि आप ये समझ लो कि डायनामाइट के कारण बहुत सारे काम आसान हो गए। उन्होंने, अल्फ्रेड नोबेल ने डायनामाइट बनाया, वो इसलिए बनाया कि जो आप लोग, जो फ्यूचर जनरेशंस आएंगे, पहाड़ों को तोड़ तोड़ के, पहाड़ में डायनामाइट लगा के उड़ा देंगे, पहाड़ टूटेगा, सुरंग बनाएंगे, सुरंग बनाएंगे तो उनको बड़ा बड़ा दूरी, बड़ा बड़ा डिस्टेंस आसान हो जाएगा जाना। लोगों ने डायनामाइट को देश को उड़ाने में यूज करने लगे ना, गांवों को उड़ाने में यूज करने लगे। अब क्या है, डायनामाइट्स, ऐसे डायनामाइट्स एरियाज होते हैं, वहां पे जाओगे पैर पड़ा गया, दिख रहा है, अब तो गए, हम तो चले परदेश, <laughs> है ना जी, निकल लेंगे अब। सो डायनामाइट, यार दुनिया में जो भी डिस्कवरीज हुई ना, जितना हमारे लिए हेल्पफुल है ना, उतना हमारे लिए हैजार्डस भी है। जितना हमारे लिए हेल्पफुल है उतना हमारे लिए हैजार्डस है। तो जिन जिन चीज जैसे पढ़ाई कर रहे हैं आप लोग, पढ़ाई जितना अच्छी चीज है उतना बेकार चीज भी है। बेकार चीज ये है अगर आप इसको निगेटिव यूज करना स्टार्ट कर दो, आप पढ़ाई को निगेटिवली यूज करना स्टार्ट कर दो। आज जितना भी हैकर है सब, आज जितना भी हैकर है सब, वो कंप्यूटर पढ़ा है। हाँ, आप लोग भी बच्चे आगे जाएँगे तो कंप्यूटर साइंस पढ़ गए। कोई ऐप बना रहा है, जैसे कोई आरोग्य सेतु ऐप बना रहा है जो लोगों को हेल्प करेगा, और कोनो वायरस बना रहा है जो उस ऐप को ही हैक करेगा। हाँ, तो पढ़ाई जितना अच्छा है उतना खराब भी है। हम लोगों को पॉजिटिव पहलू पे ध्यान देना है, हम लोगों को पढ़ाई का प्लस पॉइंट पे ध्यान देना है, प्लस पॉइंट पे। So this is discovery of electron. तो let's start with discovery of electron. Electron की डिस्कवरी क्यों हुई, पहले हम इस पे डिस्कशन करेंगे। थ्योरी बहुत इंपॉर्टेंट है बाबू इसका। हम बात करते हैं डायरेक्ट 1878 की, 1878 की। 1878 में एक साइंटिस्ट थे, उनका नाम था रॉबर्ट क्रूक। रॉबर्ट क्रूक, इसीलिए आता है क्रुक्स ट्यूब या क्रुक्स एक्सपेरिमेंट। रॉबर्ट क्रूक जो थे ना बाबू, इन्होंने खूब बढ़िया से समझना, 1878 में रॉबर्ट क्रूक आते हैं और रॉबर्ट क्रूक क्या करते हैं, ये एक ट्यूब बनाते हैं, ट्यूब। ऐसा देख लो, ये जो ट्यूब दिख रहा है ना, ये वाला ऐसा ही ट्यूब था ना। अभी मत सोचना देखने के लिए बनाया दिखाएगा, नहीं यार हम पे डाउट मत करना, पाप लगेगा, है ना। चलो ये ट्यूब है, इसका मोड गड़बड़ चल रहा है अभी। चलो ये बैटरी हो गया, प्लस हो गया, माइनस हो गया, बैटरी को ऑन कर दिए ना, तो ये जिसमें प्लस आया है उसको बोलते हैं एनोड, और जिसमें माइनस आया है उसे बोलते हैं cathode. Cathode, anode and cathode. ये जो रॉबर्ट क्रूक नामक साइंटिस्ट थे ना, इन्होंने इसको बनाया था, इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज ट्यूब को बनाया था। इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज ट्यूब को ऐसा नहीं कि इन्वेंशन इन्होंने किया है, बनने का काम इसका 50 साल पहले ही हो गया था, लेकिन डिस्कवरी जब से स्टार्ट हुई वहाँ से पढ़ रहे हैं। इन्होंने इसको बनाया और इसको बनाने के बाद इसमें करंट दिया, करंट।
और बाबू जब करंट दिए ना और यहाँ का प्रेशर खूब कम कर दिए, एटमॉस्फेरिक प्रेशर खूब कम कर दिए, तो इन्होंने क्या देखा कि कैथोड के तरफ से एक रे चल रही है जो एनोड की तरफ जा रही है। कैथोड के तरफ से एक रे चल रही है जो एनोड की तरफ जा रही है। इन्होंने उसको देख लिया था, इन्होंने इसको देख लिया था, लेकिन इन्होंने कुछ कहा नहीं, इन्होंने कोई थ्योरी नहीं दिया, बस ये बोले कि कैथोड से रे निकला है इसीलिए हम लोग इसका नाम कैथोड रे रखेंगे, कैथोड रे इसका नाम रख देंगे। कैथोड में से एक लाइट निकला है, इसको कैथोड रे बोलेंगे। अब आपके मन में एक बात घूम रही होगी, how is this possible sir, एक वायर यहां, एक वायर यहां, यहां से यहां पर कैसे चला जाएगा? मतलब आप ये कह रहे हैं कि बैटरी का एक पोल यहां रखे, एक पोल यहां, यहां से उड़ के यहां चलेगा। हाँ यही कह रहे हैं, वो कोनो हाफ जब वाला बात नहीं, वही बात बोल रहे हैं। आप लोगों ने एलईडी बल्ब देखा होगा, एलईडी बल्ब के अंदर देखना ऐसे होता है, होता है इलेक्ट्रॉन जंप मारता है, यहां से यहां पर इलेक्ट्रॉन जंप मारता है, इसी कारण से लाइट निकलता है। ये सटा नहीं है दोनों आपस में, फिलामेंट देखते हो ना बल्ब का, वो सटा हुआ रहता है फिलामेंट, ये सटा हुआ है ना बल्ब का, ये फिलामेंट सटा हुआ है, ये नहीं, ये एलईडी बल्ब है, लाइट एमिटिंग डायोड है, डायोड, ये दोनों डायोड है अलग अलग। इसमें इलेक्ट्रॉन जब जंप मारता है ना, यहां से जंप मार के वहां जाएगा ना, उसी बीच में ही एनर्जी रिलीज हो जाता है लाइट के रूप में, उसी बीच में। इसीलिए एलईडी बल्ब गर्म नहीं होता है ज्यादा। ये एलईडी है, एलईडी देखिए गर्म नहीं है, ये एलईडी पे चल रहा है, इसीलिए एलईडी बल्ब जल्दी ज्यादा गर्म तो होगा, ज्यादा गर्म नहीं होगा, क्योंकि इसमें कुछ गर्म होने वाला चांस नहीं है, इलेक्ट्रॉन डायरेक्ट जंप मार के उधर चला गया। लेकिन वही फिलामेंट बल्ब था, पहले जो बल्ब आता था सौ रुपया, सौ वाट वाला, दस दस रुपया, आठ आठ रुपये निप्पो का, एवरेडी का, हाँ वही था। ये फिलामेंट जब गर्म होता था, जब गर्म होके 2700 डिग्री सेल्सियस, कितना टेम्परेचर बबुआ, 2700 डिग्री सेल्सियस, 2700 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर जब पहुंच जाता था तब ये ग्लो करता था, लाइट देता था। यहाँ 100 डिग्री सेल्सियस पे वाटर बॉयल हो जाता है, यहां 100 डिग्री सेल्सियस पे वाटर बॉयल होने लगता है, यहां 2700 डिग्री सेल्सियस की बात कर रहे हैं। तो जो फिलामेंट वाला बल्ब आता था, अब बाबू इतना गर्म होने के लिए तो खूब पावर लेगा, तो खूब एनर्जी लेता था, खूब बिजली बिल बढ़ाता था। आजकल अगर आप रेंट पर आते होगे, कहीं गलती से रेंट पर आते हो, तो वहां पर यही बल्ब लगा दो, अगले दिन आके बोलेगा मकान मालिक चला लो चला लो, अगले दिन मीटर लगा रहे हैं देखते रहो। अब मीटर लगा लियो तो, तो कुछ नहीं बोलेगा, कहा है कि 100 वाट का बल्ब है, 100 वाट, 100 वाट, हंड्रेड वाट का मतलब हुआ एक सेकंड में हंड्रेड जूल एनर्जी यूज करेगा, एक सेकंड में हंड्रेड जूल एनर्जी यूज करेगा। और जितना ये बल्ब लाइट देगा, पाँच वाट का, पाँच वाट का एलईडी बल्ब लगा दिया जाएगा, पाँच वाट का एलईडी बल्ब, वो भी उतना ही लाइट देगा। मतलब जहाँ ये सौ वाट ले रहा है, सौ जूल एक सेकंड में, या ये पाँच जूल लेगा, मतलब बीस बल्ब जलेगा। एलईडी बल्ब कितना जलेगा? ट्वेंटी। बीस गो एलईडी बल्ब जलाएँगे और एक गो ये जलाएँगे, दोनों बराबर। तो काहे नहीं एलईडी बल्ब जलाएँगे, बिजली बिल कम उठेगा। आप समझ में आ रहा है? तो भैया अगर ये दूर रहेगा ना तब भी ऐसा होगा। जैसे यहाँ पर जितना भी जल रहा है सब मरकरी या फिर ट्यूबलाइट, जो भी ट्यूबलाइट है। और ये देखो, ये जो लगा हुआ है एलईडी मार्करीज है, एलईडी, ये एलईडी है, और वो जो लगा हुआ ट्यूबलाइट है, ट्यूब, उसके अंदर गैस है, गैस उसके अंदर जा रहा है, इधर से इलेक्ट्रॉन उठ के इधर जा रहा है, उसी में लाइट ग्लो हो रहा है। और इसमें एलईडी है, ये सब एलईडी, इसको जब खोलोगे ना तो अंदर छोटा छोटा, इतना छोटा छोटा एलईडी बल्ब मिलेगा, इतना छोटा छोटा एलईडी बल्ब, पूरा यहाँ से लेके वहाँ तक एलईडी बल्ब लगा हुआ है। ये सब छोटा छोटा एलईडी बल्ब। एलईडी बल्ब हमेशा छोटा होता है, याद रखिएगा। आपके घर में इतना बड़ा एलईडी बल्ब लगा होगा ना, उसको खोल के देखना, उधर छोटा छोटा एलईडी बल्ब लगा होगा। ये एलईडी बल्ब छोटा है भाई बाबू इसलिए क्योंकि इसमें इलेक्ट्रॉन को जंप मारना है। अब बड़ा रखेंगे तो दूरी बढ़ जाएगा। अब इलेक्ट्रॉन कहेगा कहीं से कूदे जी, इतना दूरी बना दिए हो। समझ गए ये? ऐ समझ गए? तो कैथोड से जो रे निकली उसका नाम क्या पड़ गया? कैथोड रे उसका नाम पड़ गया। बाद में 1897 में, 1897 में जे जे थॉम्सन ने, किसने बाबू? जे जे थॉम्सन ने इस कैथोड रे का नाम इलेक्ट्रॉन रख दिया। क्या रख दिए? इसी का नाम इन्होंने इलेक्ट्रॉन रख दिया। कुछ हुआ नहीं, इन्होंने कैथोड रे का डिस्कवरी फिर दोबारा किया। अब बोले इसमें जो पार्टिकल्स है ना, पार्टिकल्स, उन पार्टिकल्स का नाम हम क्या रखते हैं? इलेक्ट्रॉन रखते हैं, इलेक्ट्रॉन रखते हैं। निगेटिव से निकले थे और इलेक्ट्रॉन मिस निगेटिव होता ही है, तो इसीलिए उन्होंने इसका नाम इलेक्ट्रॉन रख दिया। तो डिस्कवरी दोनों के द्वारा जाता है, लेकिन ज्यादा फेमस कौन है? थॉम्सन। ये पूछा जाता है इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी किसने किया, तो इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी किसने किया? थॉम्सन ने, जे जे थॉम्सन ने। कैथोड रे की डिस्कवरी हो या इनके द्वारा, लेकिन अब इनका भी नाम चर्चा में नहीं है, सारा काम अब इन्हीं को जाता है। कैथोड रे हो चाहे इलेक्ट्रॉन हो, सबकी डिस्कवरी किसने किया? जे जे थॉम्सन ने किया। ऑल क्लियर? तो चलिए अब इसको पढ़ा जाए।
यही है कैथोड रे ट्यूब। ये वैक्यूम पंप है, वैक्यूम पंप। बाबू हवा रहता है ना, जैसे एलईडी बल्ब का शीशा तोड़ दोगे ना तो एलईडी बल्ब नहीं जलेगा, हवा रहेगा तो इलेक्ट्रॉन हवा में भाग जाएगा। इसलिए इसमें का एयर कम करने के लिए वैक्यूम पंप लगाया गया। वैक्यूम क्लीनर घर में होता है, खींच लेता है पूरी हवा। वैक्यूम क्लीनर को कभी गाल पे लगा के खींचना, आ, पता चल जाएगा ना, अगला दिन तो इतना गायब रहेगा। आ, इसीलिए वैक्यूम पंप जो होता है ना बहुत अच्छा चीज होता है। <laughs> तो ये अंदर से पूरे के पूरे एयर को खींच के बाहर निकाल देता है, और एयर जब बाहर निकल जाएगा ना, अब इलेक्ट्रॉन फ्रीली मूव करेगा, इधर उधर इधर उधर जाते रहेगा। कैथोड, एनोड, बैटरी, ठीक है। देखिए कैसा होता है, कहाँ गया जी? हाँ यही है जो उन लोगों ने एक्सपेरिमेंट किया, यही है कैथोड रे ट्यूब, यही कैथोड रे ट्यूब ना, इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज ट्यूब यही है। देखिए कितना सुंदर खड़ा है, और इसमें कैथोड की तरफ से रे निकल के इधर जा रहा था, इधर से रे निकला था, इधर से, इसलिए इसका नाम क्या रखा गया, कैथोड रे। अरे भाई निकलेगा कैथोड से तो कैथोड रे बोलेंगे। ऐसे सनलाइट आता है तो सन रे बोलते हैं, सनलाइट आता है तो सन रे बोलते हैं, मून लाइट आता है तो मून रे बोलते हैं ना। वैसे ही ट्यूबलाइट आता है तो ट्यूब रे बोलेंगे, तो कैथोड से लाइट आएगा तो कैथोड रे बोलेंगे, हो जाएगा। अब किसी भैया के मन में यहाँ पे आ रहा होगा कि ये कैसे पता चला कि ये निगेटिव है, ये भी बड़ी सुंदर बात है, ये कैसे पता चला कि निगेटिव है? तो देखिए ये बात यहाँ पे पता चलेगा, जब इसको रख के और नीचे से, नीचे से निगेटिव प्लेट को, निगेटिव प्लेट को, प्लेट में निगेटिव चार्ज डाल दिया गया, जैसे आप लोग पेन को ऐसे करते हो तो इसमें निगेटिव चार्ज आ जाता है, पेन को निगेटिव चार्ज मिलता है, तो निगेटिव निगेटिव चार्ज वाला प्लेट जब नीचे से लाया गया ना तो ये ऊपर भागने लगा। जब निगेटिव चार्ज वाला प्लेट नीचे से लाया गया निगेटिव, तो ये ऊपर भागने लगा, ऊपर मतलब ये भाग रहा है, तो सेम चार्जेज रिपेल। तो अगर ये निगेटिव है इसका मतलब ये भी कौन है, नेगेटिव है, और नेगेटिव है तो हो तो गया नेगेटिव चार्ज। यस और नो? तो इलेक्ट्रॉन खोज लिए, इलेक्ट्रॉन खोज लिए, तो चलिए अब पढ़ लिया जाए इसको। इन 1897, अठारह सौ संतानवे की बात है, जोसेफ जॉन थॉमसन ना, J J Thomson found that when a high voltage of दस हजार, टेन थाउजेंड वोल्ट, तो बैटरी कितना यूज किए थे ये, टेन थाउजेंड वोल्ट बैटरी यूज किए थे, was applied between the electrodes present in partially evacuated cathode ray tube. अब इसका मतलब क्या है? मतलब ये हुआ कि जो ट्यूब था ना, ट्यूब, इस ट्यूब के अंदर से पूरा गैस नहीं निकाला गया था, मतलब गैस निकाल दिया गया था पूरी तरह से नहीं, इसलिए पार्शियली बोल रहे हैं। क्या बोल रहे हैं? पार्शियली, है ना।
At the pressure of 0.01 mm of mercury, mercury की जगह पे Hg भी लिखा जा सकता है, Hg ना। अब ये क्या है, आप लोगों को नाइन्थ क्लास में एटमॉस्फेरिक प्रेशर पढ़ाए होंगे सर, और उसी में आपको बता दिए होंगे कि एमएम ऑफ Hg का मतलब क्या होता है। बाबू प्रेशर जो होता है ना, प्रेशर, इस प्रेशर को एमएम ऑफ Hg में मेजरमेंट किया जाता है। मान लो कि जैसे थर्मोमीटर है, थर्मोमीटर, थर्मोमीटर से जैसे ये थर्मोमीटर है, लगा दिए, थोड़ा देर रुकते हैं <laughs> बताने वाला थोड़ी है। तो जब हम इसको निकालेंगे देखेंगे अरे ये तो 97 है, हमको बुखार हो गया है जी। हाँ चलो पानी का पट्टी लगाते हैं, नहीं, 97 पे नहीं लगाएँगे। लेकिन एक बात बताओ, ये जो प्लेट यूज किया जा रहा है, ये जो प्लेट यूज, सॉरी, ये जो थर्मोमीटर यूज कर रहे हैं, इस थर्मोमीटर के ऊपर मार्किंग है, मार्किंग है 1 centimetre, 2 centimetre, 3 centimetre, 4 centimetre, 5 centimetre. खूब आराम से समझो, हर चीज का कॉन्सेप्ट बताएँगे क्यों ऐसा हो रहा है। तो जब हमारा बुखार है और यहाँ का मरकरी, मरकरी मीन्स, अरे भाई थर्मोमीटर के अंदर मरकरी भरा रहता है, मरकरी जब हीट मिलता है तो मरकरी फैलता है। इधर बगल में देखना किंक लगा होता है, किंक, ये किंक है, किंक, ये किंक है। तो यहाँ से अब ये मरकरी फैलना स्टार्ट करेगा और फैलते फैलते यहाँ तक चला गया। तो 4 सेंटीमीटर और 1 2 3 4 इसके आगे तक चला गया। तो 4 सेंटीमीटर में 40 मिलीमीटर और उसके अंदर 4 गया, तो टोटल कितना हुआ 44 mm ऑफ Hg। मतलब हमको बुखार कितना है, 44 mm ऑफ Hg, हमको इतना बुखार है। अब समझाया Hg क्यों बोले हैं कि मरकरी फैल रहा है, और mm क्यों लिखे हैं कि मरकरी उतना आगे तक चला गया है हमारे हीट के द्वारा। वैसे ही जब प्रेशर का मेजरमेंट किया जाता है ना, प्रेशर का, एटमॉस्फेरिक प्रेशर का, तो एटमॉस्फेरिक का, एटमॉस्फेरिक प्रेशर देखने के लिए एक मशीन यूज होता है, लाइक दिस। अब इसको मिटाएँगे तो अच्छा नहीं लगेगा। हाँ, एक मशीन यूज होता है। अब देखिए यहाँ से इसके अंदर लिक्विड डाल दिया गया, लिक्विड, आ, इस पे मार्किंग है, सब सेंटीमीटर मार्किंग है, इसके ऊपर सब सेंटीमीटर मार्किंग है। तो जब यहाँ से प्रेशर पड़ेगा ना अंदर, यहाँ से प्रेशर पड़ेगा ना अंदर, तो जब यहाँ से प्रेशर पड़ेगा तो ये वाटर ऊपर भागेगा। वाटर नहीं है, मरकरी है। कौन बाबू? मरकरी। जब यहाँ से प्रेशर, हवा का प्रेशर है, जब हवा का प्रेशर पड़ेगा ना तो ये ऊपर भागेगा, और ऊपर भाग के जहाँ तक जाएगा, मान लो ये आ गया 8 पर, तो 8 सेंटीमीटर, इसको हम क्या बोलेंगे? 80 एमएम ऑफ एचजी। तो कोई पूछे प्रेशर कितना है? 80 एमएम ऑफ एचजी। अरे भाई प्रेशर को मापने के लिए कुछ होना चाहिए ना यूनिट। आगे बोल दोगे ढेर प्रेशर है, कम प्रेशर है, हल्का सा प्रेशर है, प्रेशर ही नहीं है ना कुछ। क्या चीज? वो लिक्विड के लिए यूज होता है, सिर्फ फ्लूइड के लिए, सिर्फ फ्लूइड के लिए, और ये हवा के लिए यूज कर रहे हैं हम लोग। हाँ, मरकरी है, मरकरी। अब एयर प्रेशर हम देख रहे हैं, air pressure, air pressure use करना ना यहाँ पर एटीएम एटमॉस्फेरिक प्रेशर, उसी को ना पास्कल बोलते हैं। गुड, ये हो गया। तो इन्होंने कितना प्रेशर यूज किया बाबू? 0.01 mm of mercury. A bright spotlight was found formed on the screen coated with fluorescent material. ये फ्लोरेसेंट मटेरियल कौन सा था? Zinc sulphide. क्या बाबू? Zinc sulphide. अब आप कहोगे ये जिंक सल्फाइड क्या है? Z N S. Zinc sulphide एक ऐसा मटेरियल है, अगर इस पे लाइट डालोगे ना, कुछ बाहर से कुछ लाइट वाइट पड़ेगा तो ये ग्लो करने लगे। जैसे रेडियम देखे हो, रेडियम, रेडियम देखे हो? नहीं देखे हो, चलो हम बताते हैं रेडियम क्या होता है। आ, घड़ी पहले एगो आता था, भुकभुकिया, नहीं समझोगे, एगो पहले घड़ी आता था। अरे यार हटाओ ना, रिमोट देखे हो? रिमोट जो एसी का रिमोट होता है, जस्ट वेट, टाइम है, हाँ, एसी का जो रिमोट होता है, उस एसी के रिमोट को देखना, लाइट घर में बंद करके एसी के रिमोट में ना लाइट जलता है, वो रेडियम है, रेडियम, वो रेडियम है। घड़ी आता था पहले, बचवा सब छोटका छोटका पहनता था सब, उस घड़ी पे अगर एक बार टॉर्च जला के अब बंद कर दो तो घड़ी में से लाइट निकलने लगता था, फिर 10-15 मिनट बाद वो डाउन हो जाता था, फिर लाइट जला दो फिर जलने लगेगा। तो ये चीज होता है, उसको रेडियम बोलते हैं, रेडियम। तो लाइट मिलने पर ग्लो करता है, वैसे ही लाइट मिलने पर क्या होता है, ग्लो करना है। इलेक्ट्रॉन्स जब इस पे मिले तो ये भी ग्लो करने लगा। नाइन्थ क्लास में पढ़ना था ये सारा चीज, नहीं पढ़े तो टेंथ में कम से कम पढ़ने का ट्राई करो। गुरुजी लोग पूछेंगे आगे के, जब आपके जूनियर्स पूछेंगे नाइन्थ क्लास वाले, आपके छोटे भाई बहन, दीदी भैया बताओ तो भाई इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी कैसे हुई, अरे हटाओ ना, हम नहीं पढ़े हैं, लेट हुआ इज्जत ना, तो थोड़ा सा पढ़ लो, काम करेगा।
है ना। चलिए next, the fluorescent material coated on the screen started to glow. वो ग्लो करने लगा because it was struck by ray. इसके ऊपर रे आया था, रे आके टकराया था। कौन सा ray? Originated from cathode. Since these rays were emitted by cathode, he named these rays as cathode rays and later these he, he named it as electrons. इसी का नाम इलेक्ट्रॉन पड़ गया। अब समझ गए? समझे हैं? एनी प्रॉब्लम? चलिए अब बात की जाए प्रोटॉन्स पर। तो इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी हमने कर लिया, इलेक्ट्रॉन को खोज निकाला। चलिए इलेक्ट्रॉन पे कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं ना। इलेक्ट्रॉन को कितने डिस्कवर किया? तो जे जे थॉम्सन ने डिस्कवर किया। कब डिस्कवर किया? 1897 में, 1897 में डिस्कवर किया। इलेक्ट्रॉन को डिस्कवर करने के लिए वो कितना वोल्टेज दिए थे बैटरी में? 10,000 वोल्ट, <coughs> 10,000 वोल्ट का करंट दिए हुए थे। उन्होंने आ, कितना प्रेशर अप्लाई किया था? 0.1 mm ऑफ एचजी। फ्लोरेसेंट मटेरियल डाला गया था जो ग्लो करेगा। क्या नाम था? जिंक सल्फाइड, ZnS। तो कहां से रे निकला था? कैथोड से। उसका नाम क्या रखा गया? Cathode rays. और कैथोड रेज का नाम बाद में क्या रखा गया? इलेक्ट्रॉन्स। ये जो इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज ट्यूब है उसको कब बनाया गया था? 1878। 1878। ये 82 में भी एक्सपेरिमेंट हालांकि इस पे हुआ था। 1878 किसने बनाया था? Robert Crook. Robert Crook. याद रहेगा? याद रहेगा? Very good. अब बात करेंगे प्रोटॉन्स के बारे में। तो भैया जब इलेक्ट्रॉन पढ़ लिए तो प्रोटॉन कहां से दिक्कत हो जाएगा? प्रोटॉन तो इलेक्ट्रॉन से भी इजी है, प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन से भी इजी है, लेकिन थोड़ा सा लेट से डिस्कवर हुआ ये। देखिए होता क्या है, इसके बारे में पढ़ लेते हैं एक बार। समय हम देख लें कितना बचा हुआ, कितना मिनट बाकी है? 15 मिनट। इतना देर में तो पूरा खत्म हो जाएगा, चैप्टर खत्म हो जाएगा। प्रोटॉन्स खूब आराम से समझना। प्रोटॉन्स बाबू ये वही लोग हैं जो न्यूक्लियस के भीतर रहते हैं, न्यूक्लियस के भीतर, मतलब live in nucleus of an atom. ये एटम के न्यूक्लियस में रहते हैं, है ना। These are positively charged, in the positively charge है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन निगेटिवली चार्ज है तो ये पॉजिटिवली चार्ज है। अगर पॉजिटिव है तो कितना? Plus 1.6 into ten to the power minus nineteen coulombs इसके ऊपर चार्ज है। अगर बात की जाए इसके मास के बारे में, तो इसका मास जो होता है ना बाबू, दिस इज 1.67 into ten to the power क्या माइनस ट्वेंटी फोर क्या ग्राम। क्या बाबू? ग्राम, केजी नहीं है, ग्राम है। इतना ग्राम होता है इसका मास है ना। इसका मास ज्यादा है इलेक्ट्रॉन के मास से, इसका मास क्या है? ज्यादा है, 2000 गुना ज्यादा। कितना? 2000 गुना ज्यादा। प्रोटॉन के मास से इलेक्ट्रॉन का मास 2000 गुना ज्यादा होता है। समझ रहे हैं भैया पीछे? हाँ, जैसे उनके मास से हमारा मास 10 गुना ज्यादा है। <laughs> नहीं, ऐसा नहीं है। चलिए नेक्स्ट, जो ये प्रोटॉन है ना, ये पॉजिटिवली चार्ज है, ये सारी बातें हो गई। अब ये प्रोटॉन जो होता है इसको पी से डिनोट करते हैं। किससे? पी से। और ऊपर प्लस लिखते हैं, पी फॉर पॉजिटिव ना जी, पी फॉर पॉजिटिव याद रखेंगे हम लोग, ठीक है ना। This is Arfaj theory. Next, अब बात किया जाए, ये जो प्रोटॉन है ना बाबू, इसका मास अगर देखा जाए तो दिस इज 1.67 into ten to the power minus twenty four gram. इसको हम अगर चाहें तो 1 मान सकते हैं। कितना? 1। इसी को 1 यूनिट बोला जाता है, 1 यूनिट। जब आप लोग नाइन्थ क्लास में थे तो आपको याद होगा हाइड्रोजन का मास गुरुजी 1 यूनिट बोले थे, मतलब हाइड्रोजन का मास इतना होता है और इसी को 1 यूनिट मान लिया गया था, इसी को 1 यूनिट मान लिया गया था। तो ये हो गया प्रोटॉन के बारे में। प्रोटॉन की डिस्कवरी जिसने किया, इसमें दो साइंटिस्ट का नाम आता है। एक आता है Eugen Ernest Goldstein, Eugen Ernest Goldstein, Goldstein बाबू गोल्डस्टीन ने ना एनोड रे का डिस्कवरी किया था। एनोड रे का, जैसे कैथोड रे का डिस्कवरी किसने किया? रॉबर्ट क्रुक ने, लेकिन बाद में वही डिस्कवरी आ गया थॉम्सन के लिए। तो कैथोड रे का डिस्कवरी किया जे जे थॉम्सन ने, एनोड रे का डिस्कवरी किया गोल्डस्टीन ने। बाद में, बाद में इसको रदरफोर्ड ने, रदरफोर्ड ने इस एनोड रे का नाम रख दिया प्रोटॉन। क्या बाबू? प्रोटॉन। जैसे कैथोड रे का नाम पड़ गया इलेक्ट्रॉन, कैथोड रे का नाम हो गया इलेक्ट्रॉन, वैसे ही एनोड रे का नाम हो गया प्रोटॉन। कोई पूछे प्रोटॉन की डिस्कवरी किसने किया? रदरफोर्ड ने। और एनोड रे का डिस्कवरी है ना। तो ये वाला जो डिस्कवरी है ना, ये 1886 में हुआ था, और ये वाला जो डिस्कवरी है ये 1911 में हुआ था ना, 1911 में, मतलब टाइटेनिक के डूबने से एक साल पहले। <laughs> टाइटेनिक 1912 में डूब गया ना, उसके एक साल पहले इन्होंने एक्सपेरिमेंट कर लिया था। अच्छा हुआ ना, तो उसी में डूब जाते। <laughs> ये उसमें थोड़ी थे, हो भी सकते हैं। ऑल क्लियर? मजाक कर रहे हैं हाँ, ये नहीं कहना कि सर तो साइंटिस्ट लोगों पे भी बातें करते नहीं, बस लाइक होता है क्लासरूम में। हो गया। ये है प्रोटॉन के बारे में कुछ छोटी मोटी बातें ना, छोटी छोटी बातें, मोटी थोड़ी है ये सब, सब छोटा छोटा है ना। तो proton is positively charge particle, ये पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल है, it is denoted by P. Proton is present in the nucleus of an atom. The absolute charge over a proton is equal to 1.6 into 10 to the power minus 19 coulombs of positive charge. Means one proton is equals to plus हो गया यहां पर बस। The absolute mass of the proton is equal to 1.67 into 10 to the power minus 24 gram and it is equal to the mass of hydrogen atom. The mass of proton is more than electron and considered as equal to 1. So इसका मास अगर किलोग्राम में देखा जाए तो 1.67 into 10 to the power minus 27 kilogram होता है। All clear? Very good. अब आता है डिस्कवरी ऑफ प्रोटॉन। प्रोटॉन की डिस्कवरी कैसे की गई ना, प्रोटॉन की डिस्कवरी कैसे हुई, इस पे डिस्कशन करते हैं। देखो ये भी गलती से हुआ था, गलती ऐसे हुआ, खूब आराम से समझना। आ, एक साइंटिस्ट, नाम था उनका गोल्डस्टीन, गोल्डस्टीन, यूगेन अर्नेस्ट गोल्डस्टीन। ये क्या देखे, खूब आराम से देखना आप लोग भी, <laughs> इन्होंने जो देखा था वही दिखा रहे हैं ना। यहां पर एक कैथोड रे ट्यूब है, यहां पर एक प्लेट है, यहां पर भी एक प्लेट है, और इस प्लेट में से करंट, इस प्लेट में भी करंट, ये प्लस ये माइनस। यहां पर स्विच ऑन कर देते हैं। ये है एनोड क्योंकि प्लस से कनेक्टेड है, और ये है कैथोड क्योंकि माइनस से कनेक्टेड है। ये देखो क्या हुआ, बात ही 1886 की, सुना खूब ध्यान से। 1878 में, 1878 में, अभी अभी 4 साल 5 साल 6 साल 8 साल पहले रॉबर्ट क्रुक ने क्या किया था, कैथोड रे के डिस्कवरी। और रॉबर्ट क्रुक ने देखा था, खूब बढ़िया से समझना बाबू लोग, रॉबर्ट क्रुक ने देखा था कि कैथोड की तरफ से एक रे आ रहा है, कहां पर, इधर एनोड की तरफ एक रे आ रहा है। ये तो दिखाई दिया था, कैथोड रे अभी दिखाई दिया, देखे थे आप? अरे बीच में ब्लू कलर का लाइट नहीं गया था, तो कैथोड रे तो दिखाई दिया था, अपनी आंखों से हम लोगों ने देखा है अभी अभी, ये एकदम डायरेक्ट दिखाई दिया, तो ऐसे तो प्रूफ हो गया। लेकिन ये बड़ा दिमागी आदमी था गोल्डस्टीन, ये कहा कि ये देखो कितना सुंदर, ये कहे अच्छा ऐसा हो रहा है। बड़ा देर सोचा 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 सोचा, तब इसने क्या किया, इस कैथोड रे में ना, कैथोड वो जो है ना कैथोड प्लेट, इस प्लेट में छोटा छोटा होल कर दिया है, इस प्लेट में ना होल कर दिए। इतना इंटरेस्टिंग डिस्कवरी है, ये होल कर दिए। और होल करने के बाद इन्होंने क्या किया, इधर इस तरफ, इधर भी फ्लोरेसेंट मटेरियल यूज किए, क्या, जिंक सल्फाइड, इधर भी फ्लोरेसेंट मटेरियल यूज किए। आज जैसे ही लाइट ऑन करते हैं, बिजली देते हैं, करंट देते हैं, ये क्या देखते हैं बाबू, ये जो फ्लोरेसेंट मटेरियल है, अरे फ्लोरेसेंट मटेरियल है, जहां जहां होल था ना उसके सामने, उसके सामने लाइट दिख रहा था। ए बड़ा दिक्कत कर रहा है जी, उसके उसके सामने लाइट दिख रहा था। यूरेका यूरेका ढूंढ लिए। अब ये कहे कैथोड का लाइट तो इधर जा रहा है, और अगर यहां लाइट पड़ रहा है और इस होल से लाइट आ रहा है, इस होल से, तो इस होल से अगर देखें तो लाइट कहां से निकल रहा होगा, एनोड से। अगर कैथोड से लाइट जा रहा है तो ये दिखाई दे रहा है, लेकिन एनोड से भी लाइट निकल रहा है। देखो दुनिया वालों, यहां एनोड से भी लाइट आ रहा है, क्योंकि अगर इस प्लेट पर लाइट आ रहा है तो एनोड से ही आ सकता है। यार डिस्कवर साइंटिस्ट ऐसे साइंटिस्ट थोड़ी बने हैं, हाँ साइंटिस्ट साइंटिस्ट बने, उन्होंने अच्छे अच्छे काम किए, बड़े बड़े काम किए, बड़े बड़े कांड किए, <laughs> तब आज जाके साइंटिस्ट बने, ऐसे ही साइंटिस्ट थोड़ी बने हैं। हाँ समझ गए जी। तो इन्होंने किसको ढूंढ लिया, एनोड रे को ढूंढ लिया, एनोड रे को इन्होंने ढूंढ लिया। Now anode ray has been discovered. तो चलिए पढ़ा जाए अब इसको। चलिए ये हो गया, वही प्लेट है सेम टू सेम। देखिए अब क्या गया था, रेड ग्लो यहाँ पे दिख रहा है, दिख रहा है जी। तो इन्होंने क्या किया, ये परफोरेट कर दिया, परफोरेटेड कैथोड, ये प्लेट है ना परफोरेटेड, परफोरेटेड मतलब होता है ना होल, जालीदार, परफोरेटेड मीन्स होता है जालीदार, ठीक है ना, जाली लगा हुआ, जाली जैसा। आप लोग तो देखे भी नहीं होंगे, चाय छन्ना देखते हो, चाय छन्ना तो परफोरेटेड बोल सकते, परफोरेटेड। हालाँकि परफोरेटेड आप उसको नहीं बोलेंगे। मान लो हम शर्ट पहने हैं और शर्ट को इतना दिन पहने ना कि इसमें फटफट गया, तो हम कहेंगे परफोरेटेड शर्ट है। वो बच्चा सब नहीं होता, सब घसीट के जींस उन्स फाड़ लेता है सब, रफ जींस है ना, रफ जींस है ना, तो होता है परफोरेटेड, समझ गए जी। और चूहा सब काट ले सब, परफोरेटेड। तो परफोरेटेड मतलब होता है बीच बीच में होल है, है ना। और देखो ग्लो कर रहा है जी, तो अगर ये ग्लो कर रहा है मतलब लाइट आया, बिना लाइट का कोई चीज ग्लो करता है? हम अगर इस क्लासरूम का सारा लाइट बंद करवा दें, क्या आप लोगों के बॉडी पर ग्लोइंग होगा? नहीं होगा। फिर फेयर एंड लवली लगा के आना पड़ेगा। हाँ ग्लो ना, फेयर एंड लवली का नाम बदल के ग्लो एंड लवली हो गया है, तो ग्लो एंड लवली, लाइट नहीं रहेगा तभी ग्लो करेगा। यस सर नो? यस सर, पैसा उसी के लिए दिया जाता है ना, अंधेरे में भी ग्लो करेंगे <laughs> ना जी। चलो ये भी अच्छी बात है ना। अरे ठीक है जी। तो मतलब जो लाइट निकल रहा है वो कहां से? एनोड की तरफ से, इसलिए इसको क्या बोलेंगे? एनोड रेज। क्या बाबू? एनोड रेज बोलेंगे, ओके ना। चलिए, कोई ऐसा स्टूडेंट क्लास में जो कल और परसों दोनों दिन नहीं आया था, आज से ही आ रहा हो? खड़े होंगे प्लीज, खड़े होंगे। हाँ थोड़ी देर खड़े रहेंगे, यहाँ का रिवाज है, है ना। चलो <laughs> जस्ट किडिंग। तो डिस्कवरी ऑफ प्रोटॉन हो गया, ए खोज लिए जी। तो हमने डिस्कवरी ऑफ प्रोटॉन कर लिया, प्रोटॉन को खोज निकाला, ढूंढ निकाला ये प्रोटॉन कहाँ है, छिप के बैठा था। एनोड रे को खोजा है, प्रोटॉन को नहीं खोजा है, एनोड रे को खोजा। अभी प्रोटॉन नहीं मिला है, प्रोटॉन मिलेगा 1911, प्रोटॉन मिलेगा 1911। अभी 1886 चल रहा है, 1886, 1886 चल रहा है, 1911 प्रोटॉन मिलेगा ना। अब भैया 1920 में जो है ना प्रोटॉन का फाइनल डिस्कवरी, मतलब फाइनल थ्योरी होता है, एटॉमिक थ्योरी जैसे एटॉम ने दिया, सॉरी <laughs> डाल्टन ने दिया है ना, वैसे ही न्यूटन ने, सॉरी रदरफोर्ड ने, रदरफोर्ड ने अपना फाइनल जो सबमिट करना होता है ना थ्योरी, वो 1920s में हुआ। 1920s में एक और काम किए थे वो, उन्होंने न्यूट्रॉन के बारे में भी बताया था, तो अभी हम उस पर भी बात करेंगे, चिंता मत करो ना। तो 1911 में उन्होंने डिस्कवरी कर लिया, किसका? प्रोटॉन का। तो चलिए कैनाल रे, कैनाल रे बाबू, कैनाल रे नाम इसी का पड़ा था। वेट वेट वेट, चलिए कहाँ थे आप, आ, कहाँ गया जी? हाँ देखो ये जो होल है, होल, तो होल में होता है कैनाल। जैसे आ, कोई सुरंग है, सुरंग, सुरंग को, सुरंग को कैनाल बोलते हैं। तो ये जो लाइट निकला था ना इधर, इधर ये सब सुरंग से निकला था, तो इसी को बोला गया पॉजिटिव रे, इसी को बोला गया एनोड रे। और चूंकि ये सुरंग से निकला था इसलिए इसका नाम पड़ गया कैनाल रे। क्या बाबू? कैनाल रे। ये भी नहीं निकला था, यही निकला था, इसी का नाम है, ठीक है ना? ऑल क्लियर? चलिए, आयन का दो चीज क्या होता है? हाँ, कैटायन और एनायन। तो आ, कैटायन एनायन बोलते हैं, पॉजिटिव चार्ज निगेटिव चार्ज बोलते हैं। कैटायन कहां से पॉजिटिव? <laughs> सही है, बोलो ना आगे। कहां कैटायन यहां पे निगेटिव? कैथोड और कैटायन में अंतर नहीं समझ में आ रहा। सोना सोनी में अंतर नहीं है। कहां वो कैटायन, कहां ये कैथोड? अच्छा वो सेम लगता है। हर पीली चीज सोना नहीं होती, तांबा भी हो सकता है। <laughs> तांबा वैसे ग्रे कलर का होता है, डोंट वरी ना, रेडिश ब्राउन। हाँ कहिए। <laughs> ना, ओके एक मिनट। हाँ एनर्जी नहीं, रे। हाँ पहले मिला था कैथोड वाला, ये कैथोड वाला डायरेक्ट दिखाई दे दिया और एनोड वाला दिखाई नहीं दिया, निकल तो रहा था, दिखाई नहीं दिया था। तो उसके लिए अलग ग्लोइंग मटेरियल लगाया गया, जब उस मटेरियल पे पड़ा ना तब दिखाई देने लगा। अब एक बात बताओ, आप बैठो, अ, हम बताते हैं। <laughs> मान लो कि हम यहां से सपोज करो ये है लेजर लाइट है, ये लेजर लाइट है, हम यहां से इस लेजर लाइट को निकाले, यहां पे गया, क्या आपको बीच में दिखाई दे रहा है कहीं? ना कहीं बीच में दिख रहा हो, नहीं दिख रहा है? हाँ ठीक है, लेजर लाइट यहां पे तो चल रहा है, यहां जा रहा है ना, तो बीच में नहीं दिख रहा है, लेकिन वहां पड़ रहा है, तो वहां पड़ रहा है मतलब कहीं ना कहीं से तो आ रहा है ना। तो जब कैथोड एनोड रे मिला ना तो वो वाला दिखाई दिया था, ये दिखाई नहीं दिया था। चलिए अब कल पढ़ते हैं, समय खत्म हो गया है।